Welcome dear student, today we learn class twelfth, tenth lesson two on violence. This lesson is written by J Krishnamurti. तो इसके अपन क्वेश्चन आंसर देखेंगे। तो बच्चों पहला क्वेश्चन है, what are the characteristic of physical violence. जो एक शारीरिक हिंसा है उसके कौन कौन से लक्षण हैं? तो इसके अंदर अपन को राइटर बताता है, physical violence is full of cruelty, antagonism and hatred. जो भौतिक या शारीरिक हिंसा है वो निर्दयता, क्रूलिटी यानी निर्दयता, एंटागोनिज्म वैर भाव और घृणा से पूर्ण होती है। It is always done without giving thought, और यह बिना सोचे समझे की जाती है। The intention is to kill और hurt the other people knowingly, और इसके अंदर जो मुख्य इरादा होता है वो जानबूझकर किसी दूसरे को नुकसान पहुंचाना होता है। सेकंड क्वेश्चन है बच्चों, what are the characteristic of inward violence. आंतरिक हिंसा है उसके कौन कौन से लक्षण हैं? तो inward violence is full of full of dislike, hate and criticism for other person. तो जो आंतरिक हिंसा है उसके अंदर पूर्ण रूप से दूसरे को नापसंद किया जाता है, घृणा की जाती है और दूसरे व्यक्ति की आलोचना की जाती है। Its purpose is to change people by force to our way of thinking. और इसके अंदर हम दूसरे लोगों को हमारे सोचने का जो तरीका है उसके अनुसार बदलना चाहते हैं। It is related to both quarrelling with the others and oneself. और इसके अंदर व्यक्ति है वो दूसरों से भी झगड़ता है और अपने स्वयं से भी झगड़ता है। अपना क्वेश्चन तीन है, what is more important than having a PhD degree. तो बच्चों इसमें ये पूछ रहा है कि एक पीएचडी डिग्री है उसकी बजाय कौन सी ज्यादा चीज रखनी है वो ज्यादा आवश्यक है जीवन जीने के लिए। तो इसका आंसर आ जाएगा लव, प्रेम, अफेक्शन, स्नेह, काइंडनेस, दयालुता more important than having a PhD degree. तो इनकी आवश्यकता है वो एक पीएचडी डिग्री से ज्यादा आवश्यक है। In the absence of these value, और इन मूल्यों की अनुपस्थिति में people tend to adopt violent ways of life. व्यक्ति है वो जिंदगी के जो हिंसक रास्ते हैं उनको अपनाने लग जाता है। हिंस इसलिए contribute to the world of destruction, और इस प्रकार से जो विनाशकारी संसार है उसके अंदर वो अपना योगदान देता है। <clears throat> अगला क्वेश्चन फोर है, how can a person become rational.
तो एक व्यक्ति है वो रेशनल कैसे बन सकता है? तो बच्चों, अपन इस पार्ट को जब अपन ने पढ़ा तो इसमें देखा कि एक व्यक्ति है वो केवल और केवल एजुकेशन के द्वारा तार्किक और अच्छा जीवन जीने लायक बन सकता है। तो इसका आंसर रहेगा a person can become rational if she or he educates himself or himself. यदि कोई व्यक्ति अपने आप को शिक्षित करता है तो वो तार्किक बन जाता है। It is suppose that education helps a person pass over all the disqualities. और ये माना जाता है कि जो शिक्षा है वो शिक्षा के द्वारा व्यक्ति है वो प्रत्येक प्रकार की जो अवगुण है उनके ऊपर कंट्रोल कर देता है। Education helps in becoming a really beautiful, healthy, sane, rational human being. और शिक्षा है वो व्यक्ति को एक सुंदर, स्वास्थ्यवर्धक, समझदार और तार-, तार्किक जो जीवन है वो जीने लायक बनाती है। तो ये आपका चौथा क्वेश्चन हो गया। बच्चों, इसके अंदर अपन को एक चीज का ध्यान रखना है कि जिस टेंस के अंदर अपन को जो क्वेश्चन है वो दिया जाता है उसी टेंस के अंदर अपन को उसका आंसर देना है। अगला क्वेश्चन देखो, question number five, what does a man realise in older age. जब व्यक्ति है वो ज्यादा वृद्ध हो जाता है तो उस समय वो क्या महसूस करता है? तो इसका आंसर आ जाएगा in older age man realise the misery, misery दुख को बोलते हैं, ऑफ his life. तो ओल्ड एज में व्यक्ति है वो दुख महसूस करता है। He finds that his life is full of sorrow and confusion. और वह पाता है कि उसका जीवन है वो दुख और भ्रम से भरा हुआ है। He constantly seeks love and affection. और वह लगातार प्रेम और स्नेह की को तलाशता है। His life was worse than the animals. और उसका जीवन है वो जानवरों से भी ज्यादा खराब हो जाता है। क्वेश्चन नंबर छह, when does human life become full of joy. एक व्यक्ति का जीवन है वो प्रसन्नता से कब भर जाता है? तो human life become full of joy when a human being is free, lives happily, joyously, without any antagonism, without any hate, etc. Then life has a meaning and is full of clarity. तो जब व्यक्ति है वो उसका जीवन पूर्ण रूप से खुशी में होता है, when a human being is free, जब एक व्यक्ति है वो स्वतंत्र जीवन जीता है, हैप्पीली यानी प्रसन्नता से, जोयसली यानी खुशी से, विदाउट एनी एंटागोनिज्म बिना किसी वैर भाव के, विदाउट एनी हेट बिना किसी घृणा के, ईटीसी और इसी तरह, then life has a meaning और उस समय जीवन में कोई अर्थ होता है, and is full of clarity और यह स्पष्ट होता है।
सी पार्ट सी आ गया अपना, answer the following questions in about sixty words each. अपन को प्रत्येक क्वेश्चन का जवाब है वो लगभग साठ शब्दों में लिखना है। अगला क्वेश्चन है, how does education contribute to overpower violence. तो शिक्षा है वो हिंसा के ऊपर किस प्रकार से नियंत्रण करने में अपना योगदान देती है। तो education can help prevent violence through formal education. तो औपचारिक शिक्षा के द्वारा हिंसा के ऊपर नियंत्रण किया जा सकता है। Formal education provide an opportunity for children to important social skill. तो ये कहता है कि फॉर्मल एजुकेशन या औपचारिक शिक्षा है वो बच्चों को अवसर उपलब्ध कराती है जिससे कि बच्चे हैं वो अच्छी इम्पोर्टेंट सोशल स्किल हैं वो प्राप्त कर सकें। Critical thinking, critical thinking skills और गहन सोचने की कुशाग्रता उनमें हो। प्रॉब्लम सॉल्विंग स्ट्रेटजीज और समस्याओं के निरा-, निराकरण करने की रणनीति उनमें हो। एंड कम्युनिकेशन स्किल्स और इसके साथ में ही संवाद की भी कुशलता हो। The presence of violence जिसमें हिंसा है उसकी उपस्थिति हो। एंटागोनिज्म वैर भाव, hate and cruelty is nature in man. तो एक व्यक्ति के अंदर the presence of violence यानी हिंसा की उपस्थिति, वैर भाव का होना, घृणा होना, निर्दयता होना, ये आदमी की प्रकृति में होते हैं। एंगर एंड अगली क्रिटिसिज्म और क्रोध और भद्दा जो आलोचना है, also incite man to adopt violence, ये सब चीजें हैं वो हिंसा को बढ़ाने का काम करती हैं, बढ़ाने के साधन हैं। These weakness make him a really brutal man, और ये कमजोरियाँ हैं वास्तव में व्यक्ति को एक ब्रूटल यानी निर्दयी आदमी बना देती हैं। Who has a clever brain to defend his brutal act से, और उस प्रकार से उस व्यक्ति में एक चालाक दिमाग विकसित हो जाता है जो उसके जो निर्दयी कार्य हैं उनको उनकी रक्षा कर सकें, उनका समर्थन कर सकें। Education is an effective weapon, शिक्षा एक प्रभावी हथियार है, which help him not only get through examination, और जो न केवल सहायता करता है परीक्षाओं के द्वारा, एंड गेट जॉब्स, जिससे कि वो जॉब या जॉब प्राप्त करें, but become a rational being also, उससे व्यक्ति है वो एक तार्किक व्यक्ति भी बनता है। Only an educated man can have a beautiful and healthy mind, केवल एक शिक्षित व्यक्ति है वो ही इस लेसन के अनुसार स्वस्थ और सुंदर दिमाग रखता है। अपना लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन दूसरा है, what are the Author's views about the old and the new culture. लेखक है वो प्राचीन और नई कल्चर है, उसके अंदर उसके क्या दृष्टिकोण है। तो the author does not support the old culture. Author है वो पुरानी संस्कृति को समर्थन नहीं करता। He thinks that it is dead. वह सोचता है कि यह मृत हो चुकी है, ब्यूरिड दफना दी गई है, बरंट जला दी गई है, एक्सप्लोइडेड विस्फोट से उड़ा दी गई है, एंड वेपोराइज्ड और भाप बन के उड़ गई है। It is full of violence and aggressive, और यह हिंसा से पूर्ण है और एग्रेसिव, एग्रेसिव यानी हिंसा से पूर्ण है और एग्रेसिव है यानी आक्रामक है, एग्रेसिव यानी आक्रामक है। Which have produced all the confusion, और इसके द्वारा हर प्रकार का भ्रम पैदा हो जाता है, एंड मिजरी और दुख इन द सोसाइटी समाज में। ऑन द अदर हैंड, और दूसरी तरफ, the author thinks that the new culture being free from violence, कि जो नई कल्चर है ना वो एक तो हिंसा से दूर है या हिंसा से स्वतंत्र है, has power to change the world, और इसके अंदर संसार को परिवर्तन करने की क्षमता है। A new culture can teach people about the outward cruelty of man to man, और जो नई ए न्यू कल्चर और जो नई संस्कृति है कैन टीच पीपुल, वो लोगों को सिखा सकती है अबाउट द आउटवर्ड क्रूएल्टी, बाहरी निर्दयता के बारे में, ऑफ मैन टू मैन, या तो व्यक्ति व्यक्ति के बीच में हो सकती है, in the name of God, जो कि या तो ईश्वर के नाम पर है, रिलीजियस धर्म के नाम पर है, सेल्फ इम्पोर्टेंस एंड सिक्योरिटी, या स्वयं की महत्ता के बारे में है, एंड सिक्योरिटी या सुरक्षा के बारे में है, ऑफ द फैमिली परिवार की। The world needs a new culture, इस संसार को एक नई संस्कृति की आवश्यकता है, ए न्यू सोसाइटी एक नए समाज की। अगला क्वेश्चन है, how can the world of nature be best enjoyed. How can the world of nature, यानी अपनी जो संस्कृति है, अपने संसार की जो प्रकृति है, उसको बेस्ट एंजॉय, उसका अच्छी तरह से आनंद कैसे लिया जा सकता है। तो the world of the nature can be best enjoy, इस संसार की जो प्रकृति का है उसका सबसे अच्छा आनंद लिया जा सकता है। When we have an open mind and heart, जब हम एक खुला दिमाग और हृदय रखेंगे। We can enjoy the presence of nature, हम नेचर की उपस्थिति का आनंद ले सकते हैं। When we are free of fear and violence, जब हम हिंसा और भय से मुक्त हों। Only some people know about this extraordinary bliss, और बहुत कम लोग इस परम आनंद के बारे में जानते हैं। Which is part of education, जो शिक्षा का प्रकार है। A peaceful mind can feel a deep silence, और एक पीसफुल यानी शांत दिमाग है वो गहन साइलेंस यानी सन्नाटा या चुप्पी है उसको महसूस कर सकता है अराउंड अपने चारों ओर। A sense of great beauty, एक महान सुंदरता की समझ, एंड लोनलीज्म और अकेलापन, help us enjoy this supreme joy of nature, और इसके द्वारा हम इस प्रकृति के परम आनंद का आनंद ले सकते हैं। तो थैंक यू डियर स्टूडेंट, आपके ये क्वेश्चन है वो कंप्लीट हो गए। आप इनको बार-बार लिख करके अभ्यास करोगे तो ये आपको समझ में आ जाएंगे। इस चैनल को आप सब्सक्राइब करो, इस वीडियो को अपने साथियों के साथ में शेयर करो जिससे कि उनको भी इसका लाभ मिल सके। और लॉकडाउन में घर पर रह करके अपनी जो तैयारी है उसको आप जारी रखो। और किसी प्रकार का कोई कमेंट्स हो तो कमेंट सेक्शन में जाकर के कमेंट्स करें जिससे कि आने वाला वीडियो है उसको अपन और इफेक्टिव बना सकें। Thank you.